Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. हम लोग कर रहे हैं मेवाड़ का इतिहास, जिसमें हमने पढ़ा कि नैन्सी के अनुसार मेवाड़ में दो शाखाएं हुई थी, एक गुहिल वंश और दूसरी सिसोदिया वंश। ठीक है, तो गुहिल वंश में हमने बप्पा रावल को देखा था, जिनको वास्तविक संस्थापक माना जाता है। उसके बाद हमने जैत्र सिंह को पढ़ा था, जैत्र सिंह जिन्हें मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्णिम काल कहा जाता है। फिर उसके बाद हमने रतन सिंह को पढ़ा था, जिनका युद्ध होता है अलाउद्दीन खिलजी के साथ। ठीक है, और इन्हें अंतिम शासक माना जाता है गुहिल वंश का, और इन्हीं के समय में चित्तौड़ का प्रथम शाखा होता है 1303 ईस्वी में। आज हम करेंगे राणा हमीर सिसोदिया। ठीक है, इनका समय काल है 1326 से 1364 ईस्वी में। यह सिसोदिया राजवंश जो है वह गुहिल वंश की ही एक शाखा थी, तो यही गुहिल वंश के बाद जो है सिसोदिया वंश में परिवर्तित हो गया था। सिसोदा ठिकाने के जो जागीरदार हमीर थे, इन्होंने 1326 ईस्वी में चित्तौड़ पर अधिकार करके गुहिल वंश की ही दोबारा से स्थापना की थी। ठीक है, और ये जो गांव था सिसोदा गांव, जो कि राहब ने बसाया था। ठीक है, हम लास्ट वीडियो में बात कर चुके हैं कि राहब ने सिसोदा गांव जो है वह बसाया था। और राहब जो है वह कौन था, थोड़ा सा याद करने की कोशिश करिए कि राहब जो है कौन था। वह जो रण सिंह था, उनके दो बेटे थे, शेम सिंह और राहब। तो राहब द्वारा सिसोदा गांव बसाया गया था और सिसोदा गांव का ही जागीरदार होने से इसे सिसोदिया कहा गया। राणा हमीर सिसोदिया के दादा हैं लक्ष्मण सिंह और पिता हैं अरि सिंह। तो अरि सिंह के बेटे हैं राणा हमीर सिसोदिया। सिसोदिया वंश का इन्हें वास्तविक संस्थापक माना जाता है, क्योंकि गुहिल वंश जो है वह समाप्त ही हो गया था, लेकिन दोबारा से मेवाड़ में सिसोदिया वंश की नींव रखते हैं राणा हमीर, और मेवाड़ की जो खोई हुई सत्ता है उसे वापस लेकर आते हैं। इसीलिए वास्तविक संस्थापक माना जाता है सिसोदिया वंश का हमीर सिसोदिया को। 1326 में मूछला मालदेव के पुत्र जैसा को इन्होंने हराया और चित्तौड़गढ़ में सिसोदिया वंश की नींव रखी थी। इसी वजह से इन्हें मेवाड़ का क्या कहा जाता है, उद्धारक कहा जाता है। इसके बाद मेवाड़ के सभी शासक जो हैं वह सिसोदिया कहलाने लगे और अपने नाम के आगे जो है वह क्या लगाने लगे, राणा लगाने लगे। इन्हें सौ युद्धों, सोलह युद्धों का विजेता कहा जाता है। इनको उपाधि है जो मिली थी कीर्ति स्तंभ में। कीर्ति स्तंभ जो राणा कुंभा ने बनवाया था, इसमें इन्हें विषम घाटी पंचानन कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है कि संकट काल में सिंह के समान। ठीक है, और मेवाड़ के जो उद्धारक हैं इसीलिए कहा जाता है हमीर सिसोदिया को, क्योंकि 1326 में इन्होंने चित्तौड़ पर अधिकार किया और मेवाड़ की खोई हुई सत्ता को जो है ये वापस लेकर आए थे, तो इसीलिए गुहिल वंश की दोबारा से स्थापना जो है वो ये करते हैं।
समकालीन जो दिल्ली सल्तनत शासक हैं वह हैं मोहम्मद बिन तुगलक, जो कि बहुत ही जरूरी है आप लोगों का याद रखना। तो इनका जो युद्ध होता है दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक से हमीर देव सिसोदिया का, यह होता है सिंगोली गांव में, ठीक है, जिसे सिंगोली का युद्ध भी कहा जाता है और यह वर्तमान में उदयपुर में पड़ता है। तो थोड़ा सा हम सिंगोली के युद्ध के बारे में जान लेते हैं। तो ध्यान से सुनिए कि जो अलाउद्दीन खिलजी था उसके बाद जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक दिल्ली का नया शासक बन जाता है। तो लेकिन इसकी आंख में जो है यह राणा हमीर सिंह जो है वो चुभ रहे थे, क्योंकि इनकी लोकप्रियता जो है वो बहुत ज्यादा इनको दिखाई दे रही थी, इनके प्रभुत्व से ये परेशान हो गए थे। तो ये क्या करते हैं, दिल्ली से जो है सेना लेकर मेवाड़ की तरफ आते हैं। तीन महीने का ये लंबा सफर जो है तय करते हैं और सिंगोली गांव में पहुंचते हैं। बहुत तेज बारिश हो रही थी, बहुत अंधेरा भी था, इस वजह से ये सिंगोली गांव में ही अपना डेरा जमा लेते हैं मोहम्मद बिन तुगलक की सेना। यहाँ पर जो राणा हमीर सिसोदिया, इनको पता लगता है कि दिल्ली से जो है वो सेना आई है, सुल्तान आए हैं और मेवाड़ पर ये जरूर चढ़ाई करेंगे, क्योंकि हमीर सिसोदिया ये सब कुछ पहले से ही समझ लेते थे। तो यहाँ पर युद्ध होता है इन दोनों के बीच में। राणा हमीर सिंह सिसोदिया ने गोरिल्ला युद्ध प्रणाली का प्रयोग करते हुए मोहम्मद बिन तुगलक पर हमला किया और ये पराजित हो जाता है। तो इसीलिए सिंगोली गांव में यह युद्ध लड़ा गया था, इसीलिए इसे सिंगोली का युद्ध कहा जाता है और यह युद्ध जो है इतिहास में हमेशा के लिए अमर हो गया। तो देखिए जो मोहम्मद बिन तुगलक है इसको राणा हमीर जो है वो छह महीने तक कैद करके रखते हैं। राणा हमीर सिंह सिसोदिया का इतना ज्यादा खौफ था कि इनके जीते जी किसी ने भी मेवाड़ की तरफ जो है वो आंख उठाकर भी नहीं देखी थी। उसके बाद हमीर सिसोदिया ने चित्तौड़ में ही अन्नपूर्णा मंदिर का निर्माण करवाया और यह चित्तौड़ जो है वो कहाँ पर है, बेड़च और गंभीरी नदी के बीच में स्थित है चित्तौड़गढ़। महाराणा कुंभा द्वारा रचित या लिखित ग्रंथ या टीका जो है रसिक प्रिया, जिसमें हमीर सिसोदिया को क्या कहा गया, वीर राजा कहा गया, ठीक है। और कीर्ति स्तंभ में इन्हीं हमीर सिसोदिया को विषम घाटी पंचानन कहा गया। तो याद रखना है इन दोनों को बिल्कुल अच्छे से कि महाराणा कुंभा द्वारा जो रचित रसिक प्रिया है इसमें हमीर सिसोदिया को वीर राजा कहा गया है। तो देखिए जो राणा हमीर सिंह सिसोदिया थे इनकी मृत्यु जो है वह बिल्कुल नॉर्मल परिस्थितियों में ही हुई थी तेरह सौ चौसठ में, ठीक है। लेकिन इतिहास के पन्नों में भले ही राणा हमीर सिसोदिया को हम ज्यादा नहीं जानते हैं, लेकिन वास्तविक रूप में ये एक ऐसे योद्धा थे जिन्होंने मेवाड़ को मुस्लिमों से मुक्त करवाया और जीते जी तो कोई भी मुसलमान जो है वो आंख उठाकर यहाँ मेवाड़ की तरफ नहीं देख सका था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है राणा क्षेत्र सिंह, जिन्हें खेता भी कहा जाता है, तेरह सौ चौसठ से तेरह सौ बयासी ईस्वी तक का समय है। इनके पुत्र हैं चाचा और मेरा, ठीक है, ये नाम है, ये कोई इनके चाचा नहीं है, इनके पुत्र थे चाचा और मेरा, जो कि इनके दासी पुत्र कहे जाते हैं। और ये नाम जो है वो आगे चलकर भी आपको सुनने को मिलेगा, याद रखना है। चाचा और मेरा जो है वो राणा क्षेत्र सिंह के दासी पुत्र थे। समकालीन दिल्ली सुल्तान जो है वो फिरोज तुगलक हैं राणा क्षेत्र सिंह के समय। महाराणा क्षेत्र सिंह ने बूंदी के लाल सिंह को हराया था और लड़ते हुए दोनों मारे भी गए थे। इसके अलावा मालवा के दिलावर खान गौरी को भी हराया था। तो याद रखना है आपको ये कि महाराणा जो क्षेत्र सिंह थे इन्होंने बूंदी के लाल सिंह को भी हराया था और मालवा के दिलावर खान को भी हराया था। और सबसे अहम बात है कि इनके जो समकालीन दिल्ली सुल्तान है वो है फिरोज तुगलक। नेक्स्ट देखिए राणा लाखा, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट राणा लाखा से संबंधित। इनका समय है तेरह सौ बयासी से चौदह सौ इक्कीस ईस्वी, मेवाड़ के शासक हैं। इनके पुत्रों के नाम है देखिए राणा चूंडा जो कि बड़े बेटे थे और दूसरे थे मोकल जो कि छोटे बेटे थे, लेकिन ये इनकी दूसरी रानी हंसाबाई के बेटे थे, ठीक है। अब देखिए राजपूतों में क्या होता है कि जो राजा होते हैं वो हमेशा उत्तराधिकार जो है किसे बनाते हैं, अपने बड़े बेटे को ही बनाते हैं। लेकिन यहाँ पर राणा लाखा ने अपने छोटे बेटे मोकल को, जो कि हंसाबाई का बेटा था, इसको उत्तराधिकार बनाया था, ठीक है। और वो क्यों बनाया था, तो ये थोड़ी सी कहानी है, हम अभी पढ़ते हैं। इनके जो दरबारी विद्वान थे वो थे छोटिंग भट्ट और धनेश्वर। छोटिंग भट्ट और धनेश्वर राणा लाखा के दरबारी विद्वान थे। देखिए ये है राजस्थान का मैप, यहाँ पर पड़ता है मारवाड़, ठीक है, और यहाँ पर है देखिए मेवाड़, और यहाँ दक्षिण साइड में पड़ता है मालवा। तो क्या होता है कि मंडोर में राठौड़ वंश था, यहाँ के शासक थे राव चूंडा। इनके दो बेटे थे, बड़ा बेटा था राव रणमल और छोटा था काना, ठीक है, और रणमल की बहन भी थी हंसाबाई। लेकिन जो मारवाड़ के राव चूंडा होते हैं वो अपनी दूसरी पत्नी किशोर कंवरी के प्रभाव में आकर छोटे बेटे काना को क्या करते हैं, उत्तराधिकारी बना देते हैं। अब बड़े बेटे को बनाया जाना था, क्योंकि राजपूतों में बड़े बेटे को ही बनाया जाता है उत्तराधिकारी। यहाँ पर वो छोटे बेटे को बना देते हैं अपनी पत्नी के प्रभाव में आकर। तो रणमल जो है उसको गुस्सा आएगा। अब गुस्से से क्या है, वह मेवाड़ की तरफ जाएगा और यहाँ पर जो है सोचेगा कि मेवाड़ पर जो है वो अधिकार कर लें। इस तरीके से वह दिमाग में रखकर आता है।
तो उसके लिए उसे बहुत प्लानिंग करनी पड़ती है। सबसे पहले वो क्या करता है कि जो मेवाड़ में बैठे हुए थे महाराणा लाखा, यहाँ पर इनके बड़े बेटे का नाम भी चूंडा था और यहाँ रणमल के पिता का नाम भी राव चूंडा था, ठीक है। तो मेवाड़ के जो राणा लाखा हैं उनसे ये कहते हैं कि राव चूंडा का जो विवाह है उनकी बहन हंसाबाई से किया जाए। लेकिन यहाँ क्या होता है, चूंडा से विवाह ना होकर मेवाड़ के जो राणा लाखा हैं उनसे हो जाता है एक शर्त के अनुसार। और वो शर्त जो है वो क्या होती है कि जो हंसाबाई है इनका जो पुत्र होगा उसी को मेवाड़ का राजा बनाया जाएगा, ठीक है। लेकिन बड़ा बेटा जो है यहाँ पर कौन है, राव चूंडा है, तो राव चूंडा को बनाया जाना है, लेकिन शर्त के अनुसार जो है वह हंसाबाई के बेटे को बना दिया जाता है। तो ये राव चूंडा जो है यहाँ से चलकर मालवा चले जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा ये चीज याद रखिएगा, इसीलिए राव चूंडा को जो है राजस्थान का भीष्म पितामह कहा जाता है, क्योंकि सारा राजपाट छोड़कर वो यहाँ आ जाते हैं। तो देखिए दिल्ली के, दिल्ली में इस समय जो है नासिर मोहम्मद तुगलक शासक थे, जो तैमूर लंग के आक्रमण से बुरी तरह से पराजित हुए थे। तो दिल्ली के सुल्तानों की तो हालत खुद ही खराब थी, तो वो मेवाड़ पर यहाँ पर आक्रमण नहीं कर सके। तो राणा लाखा का समय जो है वो है शांति का काल जो है वह माना जाता है। फिर भी हम इनको पढ़ते हैं क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी अहम चीजें जो वो आपको याद रखनी है। बस यहाँ पर सुल्तान के बारे में ये याद रखिएगा कि नासिर महमूद तुगलक जो शासक है वो दिल्ली पर बैठा हुआ था, जो खुद ही बुरी तरह से पराजित हुआ था तैमूर लंग के आक्रमण से। अब देखिए मैंने आपको स्टोरी थोड़ी सी बताई थी, तो यहाँ देखिए मेवाड़ के राणा लाखा, इनका बड़ा बेटा है राव चूंडा और छोटा बेटा है मोकल। और यहाँ पर जो समकालीन मारवाड़ के राठौड़ शासक हैं राव चूंडा, इनकी पत्नी है किशोर कंवरी और चांद कंवरी, ठीक है। और ये जो चांद कंवरी हैं इन्होंने ही जोधपुर में चांद बावड़ी का निर्माण करवाया था। तो राव चूंडा के जो बड़े बेटे हैं राव रणमल और उनकी बहन है हंसाबाई, और जो छोटा बेटा है वह है जो किशोर कंवरी है, इनका बेटा है काना। अब राव चूंडा क्या करते हैं, इन किशोर कंवरी के प्रभाव में आकर काना को क्या कर देते हैं, उत्तराधिकार बना देते हैं, ठीक है। अब ये जो राव रणमल है ये यहाँ से जो है वो मारवाड़ की तरफ चला जाता है और राणा लाखा से जो है विवाह करवा देता है अपनी बहन हंसाबाई का। और उन्हीं से जो पुत्र जो है वह होते हैं वो हैं छोटा बेटा जो इनका मोकल होता है, और यह उत्तराधिकारी बन जाता है। यानी मेवाड़ में भी जो छोटा बेटा है मोकल, वह भी उत्तराधिकारी बन जाता है और मारवाड़ में भी। और यही मोकल हैं जिनके जो बेटे रहेंगे वो कौन रहेंगे, महाराणा कुंभा, जिनके बारे में हम आगे चल के पढ़ेंगे।
तो मारवाड़ के राव चुंडा ने किशोर कंवरी के प्रभाव में आकर छोटे पुत्र कान्हा को उत्तराधिकारी बनाया। बड़े बेटे रणमल को गुस्सा आया और मेवाड़ चले गए। रणमल ने अपनी बहन हंसाबाई का विवाह मेवाड़ के राणा लाखा से कर दिया था, शर्त के अनुसार कि मेवाड़ का उत्तराधिकारी हंसाबाई के पुत्र को ही बनाया जाएगा। रणमल का इरादा क्या था कि मेवाड़ में उसका प्रभाव बढ़ सके। तो इतना लंबा जो है वह है सोचकर रणमल ने ये काम किया था कि आगे चल के जो है उसका जो बहन का जो बेटा है मोकल, वो राजा बन जाएगा तो उसका प्रभाव भी वहां पर आ जाएगा। लाखा के बड़े बेटे राव चुंडा मेवाड़ छोड़कर जो है मांडू चले जाते हैं। मांडू कहाँ? मालवा। इसी वजह से राव चुंडा को राजस्थान का भीष्म पिता पितामह कहा जाता है। ठीक है, तो ये मैंने आपको अच्छे से बता दिया है, स्टोरी आपको याद भी हो गई होगी। राणा लाखा के समय एक बंजारा था पिच्छू, जिसे छीतर भी कहते हैं, इसके द्वारा पिछोला झील का निर्माण करवाया गया था। तो पिछोला झील के किनारे ही जगत सिंह ने जग मंदिर बनवाया और जगत सिंह सेकंड ने जग निवास बनवाया। तो ये समझिए ये क्या है, पिछोला झील है और यहीं पर पास में जग मंदिर का निर्माण कराते हैं जगत सिंह फर्स्ट और उसके पास में ही जग निवास बनवाते हैं जगत सिंह सेकंड। झील के किनारे ही नटनी का चबूतरा भी बना हुआ है। तो देखिए एक नटनी थी जो कि राणा लाखा के समय थी, दलकी नाम की एक नटनी बहुत अच्छा जो है वह यहाँ कार्यक्रम करती थी, जो रस्सी पर चलकर जो यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह पार करके जाते हैं तो वही जो है खेल वो है करती थी। इस नटनी से खुश होकर राणा लाखा ने क्या किया था, आधा साम्राज्य जो है इस नटनी को देने की बात कह दी थी। इतना ज्यादा प्रभावित हुए थे इस दलकी नामक नटनी से। लेकिन वहां के जो जनता थी उसको ये चीज पसंद नहीं आई। उन्होंने एक बार क्या किया कि इस दलकी को पिछोला झील में गिरा दिया और इसी वजह से राणा लाखा ने झील के किनारे जो है इसका चबूतरा बनाया, जिसे नटनी का चबूतरा कहा जाता है। ठीक है, इस जगह पर राणा लाखा के समय मेवाड़ में जावर खान से चांदी और सीसा बहुत मात्रा में निकलने लगा, जिससे राणा लाखा का समय जो है वो आर्थिक समृद्धि जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। तो राणा लाखा के समय जो है बहुत अच्छा ही मेवाड़ का इतिहास रहा था। नेक्स्ट हम देखेंगे राणा मोकल। राणा मोकल जो है वह किसके बेटे हैं? अब आपको याद आया होगा कि ये हंसाबाई के और राणा लाखा के पुत्र हैं। लेकिन देखिए राणा मोकल के जो भाई थे यानी कि चूंडा, तो कुछ समय तक तो उन्होंने इनका जो है संरक्षक के रूप में इनका कार्य किया था, इनकी बहुत रक्षा भी की थी। लेकिन जब जो चूंडा थे इनके बड़े भाई, उनको ये लगा कि मोकल की माता जो हैं हंसाबाई उन पर संदेह करने लगी हैं, तब वह मेवाड़ छोड़कर जो है वो मालवा या मांडू चले जाते हैं। हालांकि उससे पहले जो है वह फिर भी राजपाट को त्याग चुके थे, उन्होंने मान लिया था कि मोकल जो है वही अब उत्तराधिकारी है और सब कुछ उसी को मिलेगा, लेकिन फिर भी वह विचलित नहीं हुए थे। कुछ समय तक जो है मोकल के संरक्षक के रूप में कार्य करते भी रहे थे, लेकिन क्या हुआ कि जब माता ही हंसाबाई उन पर संदेह करने लगी तो वो यहाँ से चले जाते हैं मालवा। ठीक है, राणा मोकल जो है इनका समय है 1421 से 1433 और यहाँ पर दिल्ली सुल्तान है सैयद मुबारक शाह, सैयद मुबारक शाह। राणा मोकल की माँ है हंसाबाई, पिता है राणा लाखा और इनकी पत्नी का नाम है सौभाग्यवती और इनके बेटे का नाम है राणा कुंभा। विद्वान देखिए योगेश्वर हैं और भट्ट विष्णु हैं। राणा मोकल के समय जो विद्वान हैं वह हैं योगेश्वर और भट्ट विष्णु, और शिल्पी जो हैं वह हैं मना, फना और विसल। तो इनको भी याद रखना है आपको, विद्वान को और शिल्पी को। राणा मोकल के समय विद्वान है योगेश्वर और भट्ट विष्णु और शिल्पी हैं मना, फना और विशल। अब याद कैसे होंगे, इनको बार बार आप पढ़ोगे तो ये याद भी होंगे। मोकल ने वप्पा रावल के द्वारा बनवाए गए एक लिंगनाथ जी के मंदिर में परकोटे का निर्माण करवाया था। तो मंदिर जो होता है उसके चारों तरफ ही परकोटे का निर्माण जो है वह किसने करवाया, मोकल ने करवाया था। ठीक है, त्रिभुवन नारायण के मंदिर को मोकल का मंदिर भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा कि त्रिभुवन नारायण के मंदिर को मोकल का मंदिर भी कहा जाता है। मोकल ने चित्तौड़ में द्वारिका नाथ जी का मंदिर भी बनवाया था। 1433 ईस्वी में गुजरात के अहमद शाह के आक्रमण के दौरान जब मोकल की सेना जिलवाड़ा में पड़ाव डाले हुए थी, तब राणा क्षेत्र सिंह या खेता, इनके दासी पुत्र हमने देखे थे चाचा और मेरा, जो कि राणा क्षेत्र सिंह के दासी पुत्र थे, इन्होंने महपा पवार के साथ मिलकर मोकल की हत्या कर दी थी। ठीक है, तो अब ये याद रखिएगा कि चाचा और मेरा और महपा पवार, इन तीनों के द्वारा ही मोकल की हत्या कर दी जाती है। और जगह का नाम क्या है, जिलवाड़ा। ठीक है, याद रखना है। 1433 ईस्वी में गुजरात के अहमद शाह के आक्रमण के दौरान जब मोकल की सेना जिलवाड़ा में पड़ाव डाले हुए थी, तब राणा क्षेत्र सिंह के दासी पुत्र चाचा मेरा ने महपा पवार के साथ मिलकर मोकल की हत्या कर दी थी। तो चलिए इसके बाद हम मोकल के बेटे महाराणा कुंभा का टॉपिक पढ़ेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.